अच्छा फ्रेंड्स, ये bataiye कि चावल किस किस को पसंद है? आपको सबको पसंद होता है, बट लड़कियों को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं चावल खाना। तो चलिए गाइज़, आज हम इस चावल से बहुत ही यूनिक और बहुत ही यमी टेस्टी बनाएंगे रेसिपी और बहुत ही एकदम झटपट से बनने वाली है। तो चलिए गाइज़ करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो hello everyone, welcome back to my channel Kunj ki rasoi. तो चलिए इस चावल से बनाते हैं एकदम unique recipe. So guys, bowl में मैंने एक कटोरी चावल ले लिया है और चावल आप देखिए वनस्पति है, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट वाला चावल है और ये बनने के बाद बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। तो हमने ये वाला लिया है, आप भी यही लेना है इस रेसिपी के लिए। तो चलिए गाइस, पहले मैं इसको अच्छे से वॉश कर लेती हूँ। तो ये देखिए गाइस, मैंने बहुत अच्छे से चावल को वॉश कर लिया है। अब इसको दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे ताकि हमारे चावल है ना वो अच्छे से फूल जाए। इतने हम ले लेते हैं अब सोयाबीन। सो गाइस, एक कटोरी में हमने ले ली है आधी कटोरी सोयाबीन और सोयाबीन हमने आधी कटोरी इसलिए ली है ताकि ये फूलने के बाद बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो चलिए गाइस, पहले मैं इसको अच्छे से वॉश कर लेती हूँ पानी में। तो ये गाइस मैंने देखिए बहुत अच्छे से वॉश कर ली है। अब इसको हम दस मिनट के लिए रेस्ट रखेंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। सो गाइज़, ये दस मिनट हो चुके हैं और हमारे चावल बहुत ही अच्छे से भीग चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम एक बड़ा बर्तन ले लेंगे। तो यहाँ मैंने एक भगोना ले लिया है और सारे चावल हम इस भगोने में डाल देंगे। तो गाइज़ मैं यहाँ पे सारे चावल इस भगोने में डाल देती हूँ और डालने के बाद फिर इसमें हम डालेंगे पानी। तो चावल हमारे डाल दिए इसमें, अब डालेंगे इसमें पानी। पानी हम तीन गुना डालेंगे। एक कटोरी चावल में हम तीन कटोरी पानी डाल देंगे। अब डाल देंगे यहाँ पे नमक और नमक डालने के बाद अब हम यहाँ डाल देंगे एक चम्मच रिफाइंड। तो गाइज़ रिफाइंड हम इसलिए डालेंगे ताकि हमारे जो चावल है ना बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और बिल्कुल भी चिपके ना, एकदम से बिखरे बिखरे बने। तो गाइज़ यहाँ पे हम ढक देते हैं एक प्लेट और चलते हैं अब गैस की तरफ। सो गाइज़, चावल का भिगोना हमने गैस पे रख दिया, फ्लेम हमने लो टू मीडियम पे रखा है। इसको हम सात मिनट तक अच्छे से बॉईल होने देंगे। इतने हम करते हैं अपनी सब्जी की तैयारी। तो गाइज़ मैंने सब्जी पहले से ही काट रखी थी। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े साइज़ की प्याज काट ली थी, चार हमने ले ली थी लाल साबुत मिर्च और सोयाबीन हमने निचोड़ के अच्छे से ये फूल गई थी तो निचोड़ ली थी। अब हमने एक बड़े साइज़ का ले लिया था आलू और इस तरीके से हमने आलू काट लिया था। तो गाइज़ हमारी सब्जी तो तैयार हो ही चुकी है। तो चलिए गाइज़ अब हम इन चीज़ों को अच्छे से फ्राई करेंगे। तो चलिए चलते हैं हम गैस की तरफ। सो गाइज़ एक गैस पे तो हमारे चावल बॉईल हो रहे हैं, दूसरी गैस पे हम ये सारी चीज़ें फ्राई कर लेते हैं अपनी सब्जियां। तो यहाँ पे मैंने एक फ्राई पैन ले लिया है और गाइस इसमें हमने रिफाइंड डाल दिया है। तो रिफाइंड में ही करना, यहाँ सरसों का तेल बिल्कुल भी यूज़ मत करना। अब हम यहाँ पे साबुत मिर्च डाल दिए हैं, इसको अच्छे से तल के निकाल लेंगे इसको। तो ये देखिए गाइस मैंने निकाल दी है। तो गाइस अब हम यहाँ डाल देंगे प्याज और प्याज डालने के बाद इसको अच्छे से ब्राउन कर लेंगे भून के, ये देखिए इस तरीके से। और हमने प्याज गाइस लंबे साइज़ की काटी थी, एकदम लच्छे वाली, इस तरीके से आपको काटनी है। तो गाइस ये देखिए हमारे प्याज का कलर चेंज होता जा रहा है, आप देख सकते हैं। तो गाइस ये हमारे प्याज का कलर अच्छे से हो गया है, इतना ही हमें चाहिए। तो चलिए अब मैं इसको निकाल लेती हूँ।
तो ये देखिए गाइस हमारी प्याज अच्छे से भुन चुकी है, इसको सारा हम निकाल लेते हैं। तो गाइस अब प्याज भुनने के बाद हम इसमें डाल देंगे आलू और आलू को अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे, एकदम क्रंची हो जाएंगे हमारे आलू। तो गाइस ये देखिए इसको अच्छे से हम उलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस बहुत ही अच्छे से कलर आ गया है, इनको भी हम निकाल लेंगे। और हमारे जो आलू है ना बहुत अच्छे से गल भी चुके हैं, तो चलिए इनको भी हम निकाल देते हैं। सो गाइस इसमें हमने सारा तेल निकाल लिया है रिफाइंड जो था हमारा। अब हम थोड़े ही रिफाइंड में डालेंगे इसमें सोयाबीन। तो सोयाबीन हम थोड़े रिफाइंड में अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस अच्छे से इसको चलाते हुए अच्छे से हम इसको फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा ऑयल में हमने इसलिए नहीं फ्राई करा, नहीं तो इसमें बहुत सारा ऑयल भर जाता, फिर बिल्कुल भी अच्छा हमारी रेसिपी नहीं बनती। तो गाइज़ हमारी जो सोयाबीन अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो चलिए अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। अब गाइज़ हम गैस की तरफ आ गए हैं और हमारे चावल बहुत ही अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं गाइज़ हमारा चावल कितना लंबा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब मैंने छलनी में निकाल लिए हैं और इसको मैं आपको दिखाती हूँ हाथ से। तो ये देखिए हमारे चावल भी अच्छे से गल चुके हैं, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो चलिए गाइज़ अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो यहाँ हम गैस पे कढ़ाई रख दी है और तेल जो रिफाइंड था ना, तो रिफाइंड हमने वही डाल दिया है। सो गाइज़ रिफाइंड को अच्छे से गर्म होने देते हैं। सो गाइज़ ये देखिए हमारा रिफाइंड बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। हमने हींग डाल दिया और तेजपाल के पत्ते डाल दिए और इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो ये फ्राई हो चुके हैं। अब हम थोड़ी सी डाल देंगे काली मिर्च और जीरा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारे इस रेसिपी में और इसको अच्छे से हम भुनने देंगे। तो गाइज़ बहुत अच्छे से हमारे ये भुन चुके हैं खड़े मसाले। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे अपने चावल और चावल डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस इस तरीके से हमें इनको फ्राई कर लेना है। और गाइस देखिए हमारे चावल एकदम से बिल्कुल भी नहीं चिपके, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए गाइस अब हम इसमें डाल देंगे नमक, और नमक अपने हिसाब से डालना, क्योंकि हमारे चावल में जब हमने बॉईल करे थे ना तो पहले ही हमारा नमक था, तो अपने हिसाब से डालना है। यहाँ मैंने हरी मिर्च डाल दी है दो काट के, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इन चावलों में। तो ये देखिए गाइस अब यहाँ पे हमने जो भुनी हुई प्याज थी ना वो इसमें डाल देंगे और भुनी हुई प्याज डालने के बाद इसमें डाल देंगे आलू फ्राई जो करे थे वो डाल देंगे और सोयाबीन डाल देंगे और ये सारी चीज़ डाल के अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए गाइस जल्दी से अच्छे से बिखर बिखर के हमारे चावल बहुत अच्छे से बने हैं। तो चलिए गाइस ये मैं फिर से डाल दूंगी, थोड़े से मैंने बचा लिए थे, फिर से डाल देंगे हम सोयाबीन आलू। तो ये देखिए गाइस बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। अब यहाँ पे हम डाल देंगे जो हमने लाल मिर्च तली थी ना, तो वो डाल देंगे यहाँ पे। ये देखिए गाइस तो कितनी यमी लग रही है ना हमारी रेसिपी। यहाँ पे सुंदरता के लिए डाल देंगे और खुशबू के लिए हरा धनिया, फिर से हम डाल देंगे प्याज भुनी हुई। तो ये देखिए गाइस अब इसमें हम पाँच मिनट के लिए एक प्लेट से ढक के अच्छे से रख देंगे। तो गाइस ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारे एकदम से पुलाव बहुत ही टेस्टी biryaini तैयार हो चुकी है। चलिए तो अब हम इसको एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। एक प्लेट ले लिया हमने स्टील की। तो यहाँ पे गर्मा गर्म करते हैं अपनी biryaini सर्व। तो गाइस बहुत ही यमी टेस्टी लग रही है, तो आप भी अपने घर में बनाना। और जो चावल का लवर हो ना तो वो ज़रूर खाना। तो गाइज़ यहाँ पे हमने ले ली है चटनी और एक नींबू और दो हरी मिर्च। तो गाइज़ इससे बहुत ही यमी टेस्टी लगता है हमारा ये रेसिपी चावल की। तो आप इस तरीके से biryaini बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने गार्निश कर दिया है धनिए से, तो बहुत ही देखने में सुंदर लग रही है, बट खाने में गाइज़ उससे भी ज़्यादा टेस्टी थी। तो आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही यमी टेस्टी बनी है और बहुत झटपट बनने वाली है ये रेसिपी। घर आए मेहमान को खिला सकते हैं। अगर आपका चावल खाने का मन कर रहा हो ना ठंड के मौसम में और धूप में, अगर ये वाले चावल खा लिए ना आपने biryaini वाले, तो बहुत ही टेस्टी लगने वाली है गाइज़। बाहर की बाज़ार की सारी biryaini इसके आगे फेल है, रेस्टोरेंट के सबकी फेल है, बहुत ही यमी टेस्टी बनते हैं। तो आप इस तरीके से बनाकर ज़रूर खाना। सो गाइज़ आज की हमारी चावल की रेसिपी आपको कैसी लगी, पुलाव कैसा लगा, biryaini कैसी लगी, तो आप कुछ भी बोल सकते हैं, पुलाव भी बोल सकते हैं या फिर biryaini बोल सकते हैं। तो गाइस अच्छी लगी हो तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है, भर भर के लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमारी जो रेसिपी कैसी बनी है। तो गाइस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और फुल वॉच करने के लिए दिल से थैंक यू सो मच। मिलेंगे एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.